इस वीडियो इस अबाउट दी 2019 अप्ग्रेड ऑफ रेनो डास्टर दो नए कलरें इंट्रोड्यूस्ट हुए हैं कैस्पियन ब्लू एन महागनी ब्राउन इसके अलावा आपको हेडलाइट, फ्रंट ग्रिल, बंफर्स एन इंटिरियर्स में बदलाव देखने मिलेगा So without further ado, let's start the video रेनो डस्टर के सामने की ओर काफी बदलाव देखने मिलते हैं, जिसमें फ्रंट ग्रिल की बात करें तो अब ये ट्राई विंक्ट, फुल क्रोम पैटन में देखने मिलेगा अब हेडलाइट के सामने आपको प्रोजेक्टर लाम्प्स एन लेडी डे टाइम रनिंग लाम्प्स के सेटप देखने मिलते हैं फ्रंट बंफर गेट्स अ न्यू ड्वेल टोन बॉडी कलर जो मस्कुलर स्केट पिलेट्स के साथ आता है किसी भी SUV का one of the main visual highlights होता है उसका alloy wheels और ये चीज़ को बखूबी समझ के रेनो ने अब डस्टर में 16 इंच का Everest diamond cut alloy wheels दिया है इसके अलावा आपको डस्टर के पीछे के portion में new waterfall LED tail lamps के दौर पे छोटा सा बदलाव देखने मिलता है अब गाड़ी के interior में क्या-क्या बदलाव हो है उसके बारे में बात करते हैं So you will get a new midnight black interior theme इसके अलावा dashboard को restyle किया गया है and now it comes with a new central aircon vents with chrome bezel इसके अलावा आपको थोड़ा सा changes इसके staring में देखने मिलेगा and now it comes with three spoke steering wheel infotain system में अब 7.0 inch का touch screen display दिया हुआ है जो की apple carplay, android auto and voice recognition support करता है गाड़ी के अब one of the most important part की तरफ आते हैं जो होता है safety तो 1st July 2019 तक जो भी compulsory government norms थे वो सब आपको इस गाड़ी में देखने मिलेगा which includes the BNCAP, front, side and pedestrian crash norms इसके अलावा आपको ESP, electronic stability program and hill start assist भी देखने मिलता है सेफटी का ख्याल रखते हुए, रेनो ने अब दस्टर में इसके base model RxC से ABS with EBD दिया है और airbags driver and co-driver के लिए प्रोवाइड किया है, जो की काफी जादा सहुलियत का काम करेगा Hope so, आप लोगों के लिए ये वीडियो helpful साबित हुआ होगा मैं ऐसे ही regularly informative content लाता रहुँगा So, subscribe जरूर करे इस channel को, so that you will be in touch